जैसे कि इस ग्राफ में हम आपको दिखा रहे हैं कि 15 अप्रेल में अगर देश का रिकवी रेट करीब 11.42 परसेंट था 3 माई तक बढ़कर वे 26.59 परसेंट हुआ 18 माई को वही बढ़कर 38.29 परसेंट और आज बढ़ते बढ़ते वह बढ़कर 48.07 परसेंट हो चुका है इस विशे में मैं एक और मुख्य विशे आप लोग की दिख्टी में लाना चाहूंगा कई बार हम लोग कंपैरिजन करते हुए एक बार ये बात करते हैं कि आज देश में नंबर ऑफ केसेंट बढ़ गए हैं हमारा देश सात्वे नंबर पर है यहां यह सोचना यह अनलाइज करना बहुत जरूरी है कि यह अनलिसस एक डाउटफुल एक रॉंग कंपैरिजन परस्तूद करता है जब भी हमें कंपैरिजन करना चाहिए वह कंपैरिजन प्राइमेरली हमारे देश की आबादी के तुलना में होना चाहिए और उसके बारे में हम इससे पहले भी कहीं बार चर्चा करते रहे हैं कि हम बाकी देशों में जिनकी आबादी अगर हमारे देश के अनुपात में उसको बराबर माना जाए तो in terms of overall relative performance हम देखते हैं कि हमारा देश overall performance wise उसमें काफी कुछ stability हम लोगोंने note की है अगर हम आज कभी data देखें तो हम पाते हैं कि अगर 14 देश लें जिनकी आबादी हमारे देश से मिलती जुलती है वह 14 देश देखें तो आज भी उन देशों में हमारे देश के मुकाबले 22.5% अधिक केसे राये हैं और 55.2 times अधिक death भी वहाँ पर report हुई है तो यह हमें समझना बहुत जरूरी है कि अगर हम देखें कि continuous effort जो field पर रहे हैं either in terms of surveillance और in terms of contact tracing या हम कैसे early case identification पर focus करें और साथ में जो case positive है उसको हम clinically कैसे तरीके से manage करें उन efforts के तहट हम पा रहे हैं कि जैसे कि 15 April में अगर देश का case fatality rate करीब 3.3% था वह घटा 3.25% हुआ घटे घटे 3.15% और अब वह घटकर 2.82% हो चुका है इसी comparison को अगर हम fatality rate को अगर हम देखें तो हम पाते हैं कि हमारे देश का comorbidities जैसे कि diabetes, hypertension, cardiovascular disease, respiratory diseases इस type के cases में 73% जो confirm cases हैं उनमें death उनको with comorbidities पाया गया है तो इन दोनों अगर हम अंशों को देखें तो हम पाते हैं कि आज people who are at high risk are primarily elderly people जो कि 60 अबवेश के हैं further compounded by the fact कि people who are comorbidities जैसे कि diabetes, hypertension, cardiovascular disease और respiratory diseases आज जब हम covid की इस लड़ाई को ले रहे हैं तो जरूरी है कि जो भी high risk में हमारे देश के लोग हैं वे हमें support दें, वे required preventive action लेते रहें और साथ में अपने symptoms के basis पर वे जो भी medical advice और medical follow-up पर वे करें जरूरी है कि वे social distance बना कर रखें उन लोगों से भी अपने घर में जो की घर से बाहर जाते रहते हैं वे ये ensure करें कि अगर उन्हें कोई pre-existing medical condition हो, चाहे वो diabetes हो, hypertension हो, या cardiovascular disease हो, वे उससे संबंदित दवाई और उससे संबंदित check-up में कोई भी कोता ही ना करें साथ ही जरूरी है कि हम immunity boosting पर भी काम करें मिनिस्ट्रिय और आयूश द्वारा पर एसकाइब किये गए, चाहे वो हरबल्टी हो, चाहे काड़ा हो, उसको लेकर भी हम अपनी immunity की तरफ भी काम करें या बहुत जरूरी एक कार्य हमारे ये सामने है इसके साथ ही हम ये avoid करें कि हम बाहर जाएं जरूरत पड़े, तो हम टेली मेडिसिन के दौरा भी अपनी तरफ भी काम करें कि अजय के अजय को अगिक वो हाएं, ये हम पाले आएं जरूरी Natürlich में उरने SU जरा काम आएं़ा काम – खेह मोंचा में एक जरा ओंजा की झांटरनीं में। झाल झाल